दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या है? सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग? मुझे बहुत लोग मिलने आते हैं और मुझे ये कहते हैं कि मैं मैं कुछ करना चाहता हूँ, मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ पर मुझे सब ने कहा कि तू नहीं कर सकता, तुझसे नहीं हो सकता और इसलिए शायद आज में डिप्रेस हो चुका हो मुझे लगता है कि हम दो आवाजों के बीच में फसे हुए है एक है दुनिया की आवाज और दुसरी है दिल की आवाज और सुनना ही है तो सही में दिल की आवास सुनना शुरू करो क्योंकि दिल होता जरा लेफ्ट में है पर बोलता हमेशा राइट बात है एक एक्जामपल में आपको देना चाहती हूँ कि मेरे हाथ में अगर एक 2,000 रुपे का नोट हो और एक हाथ में दो रुपे का सिक्का हो और अगर दोनों मेरे हाथ से गिर जाए मुझे बताइए आवास कौन करेगा नोट या सिक्का अफ कोर सिक्का चिल्लर ही आवास किया करते है जो वैल्यू बढ़ जाती है तो ऐसी आवास है नहीं होती आप कनेक कर सकते हैं अपनी लाइफ में जो लोग आपको बार बार निगेटिव बोलते हैं कोस्ते हैं समझ लीजेगा वो चिल्लर है तुम्हें अपना वैल्यू बढ़ाना है क्रिकेट का खेल चिल रहा हो प्लेयर्स खेल रहे हैं और ओडियंस चियर अप कर रही है चिला रही है शायद कई बार ताने भी मारती है सुनाती भी है आवास तो करती ही रहती है कोई भी खेल में आवास कौन करता है प्लेयर्स आवास करते हैं कि ओडियंस आवास करती है अपकोर्स आवास करती है That means, अगर आपके जिन्देगी में बहुत लोग आवास करने लगे तो समझ लेजेगा, आप सच्छे खिलाडी हो और वो अभी भी ओडियन्सी है And जब आपके नरी attitude आज जाएगा ना, आपको कोई रोख ही नहीं सकता तो आज मैं आपको यही कहना शातिन के दिल की आवास, जरूर सुनो And of course एक attitude अपनाओ, जिसे हम कहते हैं Never Give Up जिन्दगी में हार मानो ही नहीं, कितने सारे लोग हैं चोनोंने इस attitude को अपना आया और अपनी life को change कर दिया, सबसे बड़ा example है Abraham Lincoln दोस्तों उनकी जिन्दगी से इतना inspiration मिलता है, कि जो बंदा गरीबी में जनम लेता है इतनी तकलीफ भुगतता है, इतनी हद तक वो depression में चले गए थे कि कुछ समय तो उनकी जीवन के ऐसा बीता, कि अगर कहीं चाको छुरिया है तो वो वहाँ से चले जाते थे, विक्यों उनको ये डर था कि कभी में वो चाको उठा के अपने आपको मार न दो इस टाइब के depression में चले गए, उसके बाद business में failure के बाद, जब वो politics में आए, वहाँ पे भी क्या हुआ? Continuously failures, बट फिर भी बंदे ने हार नहीं मानी, प्रहतना करता गया, करता गया और एक दिन आता है, जब वो अमेरिका के president बनते हैं और ऐसे president जो आज भी लोगों को influence कहते हैं, he was the most influencing president ever in USA, he never give up, तो आप क्यों give up करते हैं, Thomas Alva Edison, मुझे लगता है, salute है इस बंदे को, युगि उस बंदे के अंदर जो भावना थी, कभी हार न मानने की, प्रहत न करने की, आप जानते हैं, बिजली के बल्ब बनाने का, उनका passion के मैं करना चाहता हूँ, और 999 बार वो fail हुए, दूस्तों आप सोचो कि अगर आपको एक बार, दो बार, पांच बार, फेल हो जाते हैं, हम छोड़ देते हैं, वो चीज को, वो बंदा 999 बार हार ही नहीं मानता, और तब, जब वो विजली का बल्ब ढूनता है, तब एक इंटर्वियर उनके पास आते हैं और इंटर्व लेते हैं और कहते हैं, कि थॉमस, आपको कभी शरम नहीं आई, कि आप 999 बार फेल हुए, थॉमस हसके कहते हैं कि नहीं, कौन कहता है कि मैं 999 बार फेल हुआ हूँ, अरे मैंने तो 999 ऐसे रास्ते ढोड निकाले हैं, जिस सास्ते पर तो लाख प्रहता करेगा पर विजली का वर्द ही बना पाएगा हमारे एक्स प्रेसिडेंट डॉक्टर एपी जी अब्दुलकला उनकी जिंदगी में से भी बहुत को सीखने जती बाते हैं वो पाइलोट बनना चाहते थे और वो इंटर्विय देने के लिए गये और बैठे हैं और वही से एक इन्सान गुज़रते हैं और वो उनको चेहरे से 자국 कहते हैं कि बीटा तु क्यों इतना उदास है तो यह कहते हैं कि मैं क्या करूँ आज मेरा इंटर्व्यू था आठ लोग सिलेक्ट हो गए और मैं क्यला रिजेक्ट हो गया इससे बुरी बात क्या हो सकती है यो सन्त बड़े प्यार से कहते कि बिटा शायद तु अभी समझ नहीं पा रहा है पर शायद हो सकता है उपर वाला तुझे उससे भी बहतरीन कुछ देना चाता है You never give up ये सला उनके मन में बैठ गए और उन्होंने सोचा कि मुझे हार नहीं मानी उन्हें प्रयत्न करना शुरू कर दिया और बाकी जो हुआ वो तो इतिहास आप जानती है बड़े घटना घटी जब उन्होंने as a president सुपरसोनिक प्लेन में ट्रावल किया और जब वो लेंड करते हैं वहाँ पे देर सारे पाइलोट थे जो उनको सल्यूट कर रहे थे उनको सलामी दे रहे थे उनके पद को जो रिस्पेक्ट देते हैं और सारे पाइलोट जब उनको सल्यूट करते हैं तब उन्हें याद आता है कि अगर उस दिन में पाइलोट बन गया होता तो शायद आज का दिन मुझे नहीं मिलता पैट मीन्स उनके अंदर एटिटूट था नेवर किव और उसी एटिटूट ने उनको कहां से कहां पहुँचाया और सोचे दोस्तों अगर यही एटिटूट आप भी अपनाएं तो हम लोग कई बाद चीज गलत न हो जाए मुझसे गलती न हो जाए इस दर से भी बहुत कुछ नहीं करते याद रखिए गलती वही करते हैं जो कुछ करते हैं कुछ करने की हिम्मत रखिए मेरे पास जब लोग सीखने को आते हैं हम अपने सेमिनार लेते हैं वरक्शॉप कंड़ करते हैं और यही एटिटूट जब हम लोगों के अंदर जगाते हैं हमने देखा है इतना ट्रांस्वरमेशन आता है जिंदगी के वो माइनस फेज में चल रहे थे और जब वो एटिटूट जिंदा हो जाता है और आज वो तॉप के शिखरों पे बैठे हुए हैं तोड़े इस हार तुमोरो के बीवर्स बट नेवर गिवाप बिकास अदे आफर तुमोरो विल बीट शंशाइन